आप सभी साथियों को सबसे पहले क्रांतिकारी जय भीम। आज मैं आपसे एक ज़रूरी मुद्दे पर बात करने के लिए आया हूं, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में दी हुई घंटी को भी ज़रूर दबा लें, जिससे कि हर Bahujan samaj की खबर आपके पास सबसे पहले पहुंचती रहेगी। साथियों, आज मैं आपको एक ऐसी बात बताने के लिए आया हूं जो कि आप थंबनेल देखकर समझ चुके होंगे। हमको सबको पता है, Bahujan samaj को, पूरे Bahujan samaj के व्यक्तियों को भी पता है कि Bhim Army चीफ Chandra Shekhar Azad 15 मार्च 2020 को राजनीति पार्टी का ऐलान करने वाले हैं और Chandra Shekhar Azad पार्टी को लेकर नई नई तैयारी और बड़े बड़े संघर्ष भी कर रहे हैं, समाज के बीच भी जा रहे हैं, बड़े बड़े प्रदर्शन भी कर रहे हैं। तो इस चीज़ को आप ये ना सोचें कि बसपा सुप्रीमो Mayawati ji भी कुछ नहीं कर रही। साथियों, एक बात बता दूं, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं ना तो किसी की तरफदारी करने वाला हूं इस वीडियो में, ना तो किसी की बुराई करने वाला हूं। साथियों, इस वीडियो में एक चीज़ बताने वाला हूं जो कि पंद्रह मार्च को, जो कि बस पंद्रह मार्च को Bhim Army चीफ Chandra Shekhar Azad राजनीति पार्टी का ऐलान कर देंगे और 5 अप्रैल को बसपा सुप्रीमो Mayawati ji एक लखनऊ में राष्ट्रीय स्तर की मीटिंग करने वाली हैं और उसमें शायद जो कि बसपा सुप्रीमो Mayawati ji बड़े बड़े ऐलान भी कर सकती हैं। और एक और बात आपको बता दूं आज इस वीडियो के माध्यम से, बसपा सुप्रीमो Mayawati ji Bhim Army chief Chandrashekhar Azad ji की हर बात पर, हर चीज़ पर नज़र रखे हैं। बसपा सुप्रीमो मायावती ये तक देख रही हैं बसपा सुप्रीमो मायावती कि Bhim Army में कौन और कब शामिल हो रहा है, सब कुछ बसपा सुप्रीमो Mayawati ji देख रही हैं। और बसपा सुप्रीमो Mayawati ji भी अपने बहुत ही पूरी तैयारी के साथ नज़र बनाए हुए रखी हैं Bhim Army चीफ Chandra Shekhar Azad पर। और शायद 15 मार्च जो कि Bhim Army चीफ Chandra Shekhar Azad पार्टी का ऐलान करेंगे और 5 अप्रैल को जो कि बसपा सुप्रीमो Mayawati ji अपनी भी बड़ी मीटिंग करेंगी और उसमें बसपा सुप्रीमो Mayawati ji खुद आएंगी अपने जो कि कार्यकर्ताओं को संबोधित करने। साथियों, तो आप समझ सकते हो कि बसपा सुप्रीमो Mayawati ji 5 अप्रैल को बहुत ही ज़्यादा बड़ा ऐलान करने को जा रही हैं और शायद ये जो Bhim Army और बसपा सुप्रीमो Mayawati ji और Chandra Shekhar Azad जो कि आमने सामने की टक्कर हो सकती है 15 मार्च को, पता बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प देखने वाला दिन होगा कि Bhim Army चीफ Chandra Shekhar Azad किन किन नेताओं को अपनी पार्टी के में शामिल करते हैं और किस राजनीति पार्टी का मोहर लगाते हैं और किस किन किन बड़े बड़े नेताओं को शामिल करते हैं और क्या क्या बड़े बड़े ऐलान करते हैं। फिर बसपा सुप्रीमो Mayawati ji इसी पर पलटवार करते हुए 5 अप्रैल को जो कि मीटिंग करने वाली हैं, बहुत ही ज़्यादा बड़ी मीटिंग, और बसपा सुप्रीमो Mayawati ji बहुत ही ज़्यादा बड़े ऐलान कर सकती हैं उस मीटिंग में। तो देखना दोनों ही दिन Bahujan samaj के लिए देखने के लिए होंगे। और वैसे तो मैं एक ही बात लास्ट में कहना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से कि बसपा सुप्रीमो Mayawati ji और Bhim Army चीफ Chandra Shekhar Azad जी एक ही साथ हो जाएँ। साथियों, अगर आपको ये मेरी बात अच्छी लगी हो और जो कि इस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल चैनल को सब्सक्राइब करें। क्रांतिकारी जय भीम। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में।